नमस्कार, मैं हूं पत्रकार रिफत नसीम और आप देख रहे हैं rabg live. Bihar के mahagathbandhan में मचा घमासान, खतरे में नीतीश सरकार। जी हां, वैसे तो bihar में सात दलों की सरकार है, लेकिन यहां स्थिति यह है कि इनमें दिखने वाली एकता बालू के ढेर की तरह है, जो कभी भी ढह सकती है। इसका एक नमूना फिर से देखने को मिल रहा है। दरअसल राजद के कुछ नेता तो खुलकर नीतीश कुमार के खिलाफ हमला बोलते ही रहते हैं, अब माले ने भी आंखें दिखाना शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि bihar में कांग्रेस के विधायकों की संख्या 19 है और माले के विधायकों की संख्या 12, लेकिन कांग्रेस ने जहां 70 सीटों पर विधानसभा चुनाव लड़कर 19 सीटें हासिल की, तो माले ने मात्र 19 सीटों पर चुनाव लड़कर 12 सीटें जीती थीं। वहीं कांग्रेस पार्टी नीतीश तेजस्वी सरकार के मंत्रिमंडल में शामिल हैं और इसके दो मंत्री भी हैं, लेकिन माले नीतीश तेजस्वी सरकार को बाहर से समर्थन कर रही है। वैसे माले चाहती तो मंत्रिमंडल में शामिल हो सकती थी, लेकिन माले ने अपना अलग रास्ता चुना। दरअसल विधानसभा के शीतकालीन सत्र में माले ने लगातार सरकार को किसी न किसी नीति मुद्दे पर घेरते नजर आई हैं। हालांकि माले ने bjp को रोकने के लिए mahagathbandhan की सरकार को समर्थन दिया, लेकिन माले मानती हैं कि वो जनता के सवाल पर मुंह तकने वाली पार्टी नहीं बनी रहेंगी, इसलिए माले ने संकेत दे दिया है कि लड़ाई लड़ेंगी, जनता की लड़ाई। बड़ी बात यह है कि माले ने सारण में हुई दर्जनों मौत पर मुआवजा देने की मांग की है। वैसे तो मुआवजे की मांग bjp भी कर रही है, लेकिन माले के राज्य सचिव कुणाल ने यहां तक कह दिया है कि सिवान में शराब कांड जनसंहार कांड की तरह है और ये सरकार का फेलियर है। उन्होंने कहा कि इसमें गरीब मजदूर लोग बड़ी संख्या में मारे गए हैं, इसीलिए मुआवजे पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पूर्ण विचार करें। बता दें कि नीतीश कुमार ने विधानसभा में कह दिया है कि शराब से मारे गए लोगों के परिजनों को एक पैसा मुआवजा नहीं देंगे। नीतीश कुमार ने माले से इस मुद्दे पर समर्थन देने की मांग विधानसभा में अपने भाषण में की, लेकिन माले जनता के साथ हैं, मुख्यमंत्री के साथ नहीं। इसी कड़ी में माले विधायक दल के नेता महबूब आलम ने कहा कि प्रदर्शन के जरिए हम अपनी मांग को असरदार तरीके से रखना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि जनता को भी अपने हक अधिकार को लड़ने को तैयार रहना चाहिए। कोई पदाधिकारी उसे जबरन अतिक्रमण के बहाने बुलडोजर चलवा रहा है, जैसा कि पटना में दिख रहा है कि बुलडोजर चलाने के बहाने लोगों की लाखों रुपए की संपत्ति को लूट लिया जा रहा है।
उन्होंने कहा कि ऐसे अफसरों पर कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए। माले नेता ने कहा कि हम जनता को बताने के लिए प्रदर्शन कर रहे हैं कि इस पर सरकार संज्ञान ले रही है। इस तरह माले ने हालांकि ये कहा कि हम विरोध नहीं कर रहे हैं, बल्कि सरकार के नॉलेज में जो बातें नहीं आ रही हैं और सरकार के पदाधिकारी सरकार को जो गलत रिपोर्ट दे रहे हैं उसका ध्यान हम प्रदर्शन और मेमोरेंडम के माध्यम से दे रहे हैं। पार्टी का कहना है कि हम मुख्यमंत्री का ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं। वैसे जिस तरह से माले खुलकर जनता के नाम पर सरकार का विरोध कर रही हैं, वे mahagathbandhan सरकार के लिए खतरे का संकेत है। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए अभी इसी वक्त। धन्यवाद।